For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Movie Zadda. काफी समय से संजय लीला भंसाली मल्यालम ब्लॉगबस्टर फिल्म पुली मुरुगन का हिंदी रेमेक बनाने के बारे में सोच रहे थे और खबर आने लगे कि इस फिल्म में वो रितिक रौशन को कास्ट करने वाले हैं. मगर फिर अचानक संजय लीला भंसाली ने इस फिल्म की स्क्रिप्ट को अपने हम दिल दे चुके सनम स्टार सल्मान खान को नरेट किया. कहा जा रहा है कि सल्मान को कहानी इतनी पसंद आई कि उन्होंने तुरंत इस फिल्म में काम करने के लिए हामी भर दी. वैल तो अब काफी लंबे अरसे के बाद हम SLB और दबंग खान को रियुनाइट होता देख सकेंगे. और जहां ये खबर सभी सल्लू फैंस के लिए खुशियां लेकर आई है, वही रितिक रोशन के आउस्टर से उनके फैंस को निराशा होने लगी है. तो अब आपका इस बारे में क्या कहना है? हमी जरूर बताएं.